तो गाइस कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Filmy Box Office पर। बात करेंगे एक बार फिर से हाल फिलहाल रिलीज़ हुई film Bob biswas और Shershah को लेकर, जिसे कि रिलीज़ हुए लगभग से लगभग तीन महीने से ज़्यादा का वक्त हो चुका है। आपस में कंपेयर करेंगे और जानेंगे कि कौन सी फिल्म आज यानी कि अपने आठवें दिन तक ज़्यादा कलेक्शन कर रही थी। वेल सभी का जवाब है Shershah, तो ये सही है, लेकिन कंपेरिजन किस लिए उसका भी कारण मैं बताता हूँ। वेल आपको बता दूँ, Shershah जिसे कि डायरेक्शन दी, जिसे कि डायरेक्शन दी विष्णुवर्धन ने और लीडिंग में नजर आए कौन? जाने माने एक्टर सिद्धार्थ मल्होत्रा और इनके अपोजिट फीमेल लीड में नजर आई कियारा आडवाणी। वेल आपको बता दूँ, सिद्धार्थ मल्होत्रा कहने को यंगेस्ट एक्टर्स की लिस्ट में शामिल है और इन्हें कहीं ना कहीं मिस्टर परफेक्ट भी कहा जाता है, लेकिन उसके बावजूद इनका स्टारडम कुछ भी नहीं है। लेकिन अब जब film Shershah release हुई, काफ़ी लोगों को पसंद आई इनकी परफॉर्मेंस और इन्हें अब नेक्स्ट लेवल का एक्टर बताया जा रहा है, बोले तो बेस्ट एक्टर इस वक्त। और इन्हें सही बता रहा हूँ ना, काफ़ी सारे अवार्ड्स मिलने वाले हैं आने वाले टाइम में film Shershah के चलते। Best performance of the year भी मिल सकता है मेरे हिसाब से। वेल आपको बता दूँ, फिल्म काफ़ी अच्छी थी और इस फिल्म ने Shershah ने जो कलेक्शन किया अमेज़न प्राइम से अपने आठवें दिन, वो था लगभग से लगभग दस करोड़ के आसपास नॉर्मल से नॉर्मल। जी हाँ, जो कि अनबिलीवेबल था। और जो टोटल कलेक्शन हो चुका था फिल्म का आठ दिनों के अंदर अंदर, वो था गाइस लगभग से लगभग एक सौ पाँच करोड़ प्लस, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात थी उस वक्त। क्योंकि गाइस ये रिलीज़ हुई थी पंद्रह दिसंबर, यानी कि बारह दिसंबर को वैसे तो, लेकिन जो उसका कलेक्शन था उस वक्त बहुत ही ज़्यादा हाई था यार, क्योंकि नॉन वर्किंग डेज चल रहे थे और यकीन मानिएगा ये एक बड़ी फिल्म थी। अब वहीं बात करें अब लिस्ट की दूसरी फिल्म यानी कि हाल फिलहाल रिलीज़ हुई Bob biswas को लेकर, जो कि एक साइलेंट किलर ड्रामा फिल्म है और ये फिल्म ऑडियंस को पसंद आ रही है, इवन मुझे भी पसंद आई। कंपैरिजन इसलिए था गाइस, सही बताऊँ ना, इस वक्त फैन बेस दोनों का ही काफ़ी अच्छा है, सिद्धार्थ का भी और अभिषेक का भी, और दोनों ही एक्टर पिटे हुए हैं सही बताऊँ तो। इनको फिल्में एक बार के लिए मिलनी बंद हो चुकी थी और अब दोनों के दोनों ने कमबैक किया है अपनी बेस्ट फिल्म देखकर ओटीटी पर। अब देखते हैं कि क्या कितनी और इनकी फिल्में चलती है। Bob biswas जो कि आठवें दिन कलेक्शन कर रही है लगभग से लगभग सात करोड़ रुपए का, और उसका जो कलेक्शन हुआ है वो हुआ है अभी तक टोटल ओवरऑल बावन से पचपन करोड़ के आसपास। वेल आपको बता दूँ, ये फिल्म का कलेक्शन कहीं ना कहीं जो विष्णुवर्धन के डायरेक्शन में बनी film Shershah यानी कि सिद्धार्थ मल्होत्रा की फिल्म है, उससे भी ज़्यादा होता अगर ये फिल्म भी अमेज़न प्राइम पर होती तो, क्योंकि इसका प्लेटफॉर्म कम है, छोटा है, तो सब्सक्राइबर्स कम है, जाहिर सी बात है। अदरवाइज़ ये फिल्म भी Shershah से कम नहीं है अगर सच कहूँ तो मैं सही मायने में। बस यही कारण था मेरा कंपैरिजन करने का। तो आपको बता दूँ, हाल फिलहाल तो वैसे Shershah का कलेक्शन ज़्यादा है, इससे कहीं ज़्यादा है, डबल है, मैं तो ये कहूँगा, लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा कि मुझे बेस्ट फिल्म लगी Bob biswas. आपकी राय जो भी हो कमेंट में बताइएगा।